हिमाचल प्रदेश में 7 और 8 अगस्त को बारिश का औरेंच अलर्ट जारी किया गया है प्रिश्वासन ने लोगों से घरों में रहने के अपील की है लेंड स्लाइड और बाड के कारण 87 सड़कों को बंद कर किया गया है वही राजस्तान में लगातार हो रही बारिश से बाड के हालात बने है पट्रियों पर पानी भणने के कारण ट्रोय ने कैंसिल की जा रही है पुछका रूट डाइवर्ट किया गया है वही पुछकर सर्वर जो कि अजमेर में सीथ है वह और फ्लो होने के कारण आसपास के होटल घरों को खाली कराने के निर्देश चब्रीव देखते हुए टोंक, बालोप्रा, जैसल में नागोर और पाली के जिला करेक्टों ने 6 गस्त को इस बुलू में छुटी की घोशना की राजिस्तान के अजमेर में पुशकल जील का जलिस्तर लगातार बढ़ रहा है इसके चलते आसपास के होटल घरों को खाली कराने के निर्देश चुदिये गए इधर मध्य प्रदेश में बारिश से छोटी बड़ी नदिया उफान पर है बरगी, बांड सागत जैसे दस बड़े बांधों के गेट खोल कर पानी छोड़ा जा रहा है जबलपूर में बरगी बांड 84 प्रतिशन पर चुका है उत्राखन में भारी बारिश के कारण लेंड स्लाइट और बार्ज प्रभावित 17,000 लोगों का रेस्क्यू कियाता है इनमें कियदारनाक यातरा में फसे तिर्थ यातरी उश्रामर है अब प्रभावित इलाकों में एक शतीक्रा स्पुल, बजली के खंबे, कम्यूनिकेशन लाइनों को ठीक करने का काम जारी है अब तक 17 लोगों की मौत हो चुकी बाद इनमें दो की मौत यातरा मार्क पर हुई महराश्ट के पूरी जिले में भी बार से हालात बेहत खराब है खड़क वासला डैम से पानी छोड़ी जाने के बार मुधा नदी उफान पर है इसके कारण एकतान अगर में पानी भर गया यहाँ पर आर्मी एंडियाराफ नागरिक प्रशावसन की टीम में पहुँची लोगों को खाने पेने की चीज़े मुहिया करवाई जा रही है महराश्ट के गिरना नदी में फस्ते मश्मारों को आर्मी के हेलिकॉप्टर ने बचा रहा है स्तियम एक नाथ शिंदे भी हालाच पर नजर बनाये के है मुथमी भाग ने लुजोरम में भी 12 अगस तक भारी बारिश का लड़ जारे किया है जोरान तेज आंधी बजली गेलने की भी संभावना जटाए गया है राजे सरकार ने लोगों को सतर्क रहने को कहा है नागले मनिपूर मिजोरम तिरुपूरा उपग माली पशिम्भंगार सिक्किम ओडिशा उत्तर प्रदेश उत्राखन हरियाना चंडिपर हिमाचल प्रदेश मध्य प्रदेश गुद्रात कोंकंड गोवा और मध्य महराष्ट में भारी पारिश का अलड़ जारी किया गया ह इसलिए साल्धान रही सुरक्षित रहिए अपना खाल रहिए